हेलो एवरीवन, हमारा जो Thermodynamic का सेशन चल रहा है उसमें हमें नेक्स्ट फाइव क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ठीक है। इस सेशन में हम बहुत ही ज़्यादा ट्रिकी चीज़ें पढ़ेंगे जिससे हम मतलब ऐसी हम tricks पढ़ेंगे जिससे हम क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। मैं आपको बिल्कुल एज अ स्टूडेंट की तरह आपको tricks बताऊंगी कि किस तरह से आप क्वेश्चन को विद इन थर्टी सेकेंड में आप क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। यकीन मानिए आप थर्टी सेकेंड ही लगाएंगे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। बहुत ही ज़्यादा ईजी ट्रिक है। देखो, आपको क्वेश्चन को एक तो सबसे पहले अच्छे से रीड करना है। सबसे पहली बात, जब भी आप क्वेश्चन को देखेंगे सबसे पहले question reading is very important है। तो क्वेश्चन रीड करेंगे for an ideal gas equation at three hundred kelvin temperature, sorry three hundred kelvin temperature हमें प्रोवाइड किया गया। तो आइडियल गैस इक्वेशन कौन सी हमारे फिट बैठेगी इन चारों ऑप्शंस में से, ए है, बी है, सी है, ये चार ऑप्शंस हमें दिए गए हैं। इन चारों ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा फॉर आइडियल गैस इक्वेशन, ये इन्होंने यहाँ पर पूछा है, ठीक है। तो इसमें हमें क्या करना है, जो हमारे पास, अ, क्वेश्चन हमारे पास चल रहा है उसकी हम बात करेंगे कि जो भी हमें क्वेश्चन यहाँ पर प्रोवाइड किया है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमारे पास सबसे अच्छी ट्रिक है, बहुत आसान ट्रिक है। देखो ध्यान से, मैं सिर्फ दो चीज़ यहाँ पर लिखूंगी। एक तो हमारी होती है इंटरनल एनर्जी, ठीक है, एक होती है हमारी एंथैल्पी। अब यहाँ पे करले लगा इसका मतलब चेंज इन इंटरनल एनर्जी, यहाँ पर भी करले लगा इसका मतलब चेंज इन एंथैल्पी। अगर आपकी एंथैल्पी जो होती है और जो आपकी इंटरनल एनर्जी, अगर आपके दोनों प्रोवाइड कर रखे हैं क्वेश्चन में, देखो ध्यान से, तो ये हमेशा क्या होती है, टेम्परेचर के साथ चेंज होती है। अगर आपका टेम्परेचर चेंज होता है तो ये भी चेंज होती है, मतलब ये आपका टेम्परेचर चेंज होता है। कर लेगा मीन्स क्या, चेंज इन टेम्परेचर, कर लेगा मीन्स क्या, change in temperature, T mention है यहाँ पर, ठीक है। तो अगर आपका टेम्परेचर चेंज होता है तो आपकी ये दोनों चीज़ें चेंज होंगी, सिंपल सी बात है। इंटरनल एनर्जी और जो आपकी क्या है एंथैल्पी, दोनों के दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर है। सिंपल वर्ड्स में बोलें तो यू और टी जो है आपके क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर है। यू और एच आपके क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टेम्परेचर। अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो इंटरनल एनर्जी भी बढ़ेंगी, ये दोनों भी आपकी क्या होंगी, बढ़ेंगी। तो मैंने सिर्फ यही तो बोला है कि आप इंटरनल एनर्जी को चेंज करोगे तो आपका क्या होगा, टेम्परेचर जो होगा वो आपका क्या होगा, चेंज हो जाएगा। सिर्फ इतना ही मैंने मेंशन किया है। तो आपको कहीं पर भी ये कंडीशन मिल जाए कि आपका चेंज इन टेम्परेचर जो है, आपका change in temperature that is zero, कि आपका टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा है। जब आपका टेम्परेचर ही चेंज नहीं हो रहा है that means ये है कि आपकी चेंज इन इंटरनल एनर्जी वो भी ज़ीरो है, चेंज इन कर्ल एच जो है वो भी आपका क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। ये बात समझे मेरी कि मैंने क्या बोला यहाँ पर। मैंने सिंपल सी दो ही चीज़ें यहाँ पर बोली हैं कि जब भी आपका चेंज इन टेम्परेचर ज़ीरो हो तो आपका चेंज इन इंटरनल एनर्जी और चेंज इन जो एच जो है आपके दोनों क्या हो जाएंगे यहाँ पर, कांस्टेंट हो जाएंगे। मीन्स टेम्परेचर भी चेंज नहीं होगा आपका, और जो टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा तो इंटरनल एनर्जी भी चेंज नहीं हो रही है और एंथैल्पी भी चेंज नहीं हो रही। तो यही इसने बोला है कि जो भी आपकी आइडियल गैस होती है उसमें ये कंडीशन फॉलो होती है, हमेशा याद रखना। आइडियल गैसेस में हमेशा आपका जो है टेम्परेचर चेंज नहीं होता है, वॉल्यूम चेंज नहीं होता है।
ठीक है, तो इन कंडीशन में देखो ध्यान से, सिर्फ आपका एक ही ऑप्शन है, वो भी आपका डी है। That means change in internal energy, change in volume at constant temperature is equal to zero. जब भी आपको बॉटम में कोई चीज़ दी जाती है वो हमेशा कांस्टेंट होती है। आप देखो फोर्थ इक्वेशन में बॉटम पे क्या दिया है, क्या गिवन है आपको, टेम्परेचर गिवन है। अगर आपको टेम्परेचर गिवन है बॉटम पे, that means आपका टेम्परेचर जो है यहाँ पे वो क्या है, कांस्टेंट है। अब सिंपल सी बात है, अगर आपका टेम्परेचर कांस्टेंट है तो ये पूरी इक्वेशन क्या हो जाएगी आपकी, कांस्टेंट हो जाएगी, क्योंकि इसमें क्या है, इंटरनल एनर्जी है। आपको सिर्फ इंटरनल एनर्जी और आपको क्या देखना है, एंथैल्पी देखना है। तो इंटरनल एनर्जी यहाँ पे क्या हो जाएगी, अब उसमें जो चेंज है वो भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ऑप्शन हमारे पास कौन सा होएगा, ऑप्शन will be और फोर्थ हो जाएगा। तो फोर्थ ऑप्शन बहुत ही ईजी था कि आपके जैसे एच भी दे रखा हो आपके डिवाइड बाय में कुछ भी, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर का तो ये भी जीरो हो जाएगा, you bye में वी होगा वो भी आपका क्या हो जाएगा, कॉन्स्टेंट टेम्परेचर, वो भी आपका जीरो हो जाएगा। तो चाहे आपको एंथैल्पी दे रखी हो चाहे आपको इंटरनल एनर्जी दे रखी हो, दोनों में चेंज क्या होगा, हमेशा जीरो होगा अगर आपका टेम्परेचर कांस्टेंट है। टेम्परेचर कांस्टेंट, टेम्परेचर कांस्टेंट, ये हमारी आइडियल गैस इक्वेशन की कंडीशन हो जाती है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आंसर नंबर फोर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ईजी है, आपने पढ़ रखा है आराम से कि इस क्वेश्चन में आपको करना है क्या, सिंपल वर्क डन आपको निकालना है। देखो ये पूछा है कि क्वेश्चन नंबर सेकंड में पूछा है, फिगर आपको दे रखी है, ये आपको फिगर यहाँ पर मेंशन कर रखी है। इस फिगर में आपका क्या है, ग्राफ है आपका प्रेशर वर्सेज में वॉल्यूम आपका ग्राफ है। प्रेशर और वॉल्यूम का हमें ग्राफ दिया गया है, हमें सिंपल पता है कि वर्क डन क्या होता है। वर्क डन क्या होता है, माइनस में पी डेल वी आपके पास क्या होता है, वर्क डन होता है। मीन्स आपका जो प्रेशर होता है इसमें, ये जो प्रेशर होता है that is आपका क्या होता है, ये प्रेशर कौन सा वाला प्रेशर होता है, अपोजिंग प्रेशर हमेशा होता है। कौन सा प्रेशर होता है, ये अपोजिंग प्रेशर होता है। तो प्रेशर आपका क्या होता है, अपोजिंग प्रेशर होता है, मीन्स अपोजिट वाला प्रेशर होता है हमारा, ठीक है। तो इसमें वर्क डन का आपको फॉर्मूला तो पता चल गया कि फॉर्मूला ये होता है। तो आपको क्या चाहिए, इसको हम खोल के लिख सकते हैं, माइनस का पी और we to minus में we one होता है। देखो एक्सटर्नल प्रेशर हमारा फिक्स होता है, एक्सटर्नल प्रेशर हमारा क्या होता है, फिक्स होता है, जो गिवन होता है हमें, ठीक है। इस कर्व को ध्यान से देखो, हम कहाँ जा रहे हैं, ए टू बी जा रहे हैं हम, ठीक है। हम कहाँ जा रहे हैं, ए टू बी जा रहे हैं। तो ए ऑप्शन आपका है और ये आपका बी है। तो ए को नीचे की तरफ बढ़ाओगे तो आपका वॉल्यूम कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, और बी के कॉरस्पॉन्डिंग वॉल्यूम कितना आपका फाइव हो जाएगा। तो सिंपल सी बात, इस क्वेश्चन को देखो कि आप क्या कर रहे हो, यहाँ पर वर्क डन कर रहे हो, ठीक है। वर्क डन कर रहे हो, वॉल्यूम जो है आपका कहाँ से कहाँ बढ़ रहा है, यानी आप ए से बी जा रहे हो, ए पे वॉल्यूम कितना आपका वन है और बी पे वॉल्यूम कितना आपका फाइव है। That means आपके फाइनल वॉल्यूम कितना है आपका फाइव हो जाएगा और इनिशियल वॉल्यूम आपका वन हो जाएगा। तो ये आपका आ गया है माइनस पी। अपोजिंग प्रेशर कितना है हमारे पास, वन है, इसके कॉरस्पॉन्डिंग देखो, इसके कॉरस्पॉन्डिंग हमारे पास प्रेशर कितना है वन। मैं इसको क्लियर लिख देती हूँ दोबारा से, आपको ज़्यादा वो लग रहा होगा ये, ठीक है। देखो हम इसको फिर से मेंशन करते हैं। देखो ए पॉइंट यहाँ पर हमारे पास है, बी पॉइंट यहाँ पर, इसके कॉरस्पॉन्डिंग हमारे पास प्रेशर कितना है, यानी पी अपोजिंग प्रेशर जो हमें गिवन होता है that is हमें क्या गिवन है यहाँ पर वन गिवन है। This is your one atmosphere, ये वन एटमॉस्फेयर आपको गिवन है। ए से बी जा रहे हो तो ए के कॉरस्पॉन्डिंग आपका वॉल्यूम कितना है, वन है, और बी के कॉरस्पॉन्डिंग वॉल्यूम कितना आपका फाइव है, क्योंकि ये वाली जो लाइन होती है आपकी हॉरिजॉन्टल लाइन जो वॉल्यूम को रिप्रेजेंट करती है, वर्टिकल लाइन आपको प्रेशर रिप्रेजेंट करती है। तो इस इक्वेशन में आपका वर्क डन क्या हो जाएगा, work done is equal to minus P del V होता है हमेशा, चेंज इन वॉल्यूम। प्रेशर तो हमें पता ही है कि प्रेशर हमारे पास क्या था, यहाँ पे वन एटमॉस्फेयर था। तो यहाँ पर जो हमारे पास प्रेशर है दैट इज़ वन एटमॉस्फेयर है, प्रेशर वन एटमॉस्फेयर हमने लिख दिया, माइनस में हो गया आपके पास। फाइनल वॉल्यूम क्या आपका फाइव है और इनिशियल वॉल्यूम क्या है, आप वन वॉल्यूम से स्टार्ट करो, वन वॉल्यूम से आप क्या जा रहे हो फाइव वॉल्यूम, यानी इंक्रीज इन वॉल्यूम कितना हुआ, फाइनल माइनस इनिशियल, फाइव आपका क्या है फाइनल है, माइनस में वन हो जाएगा दैट इज इक्वल टू में माइनस में फोर, यानी आपका वर्क डन क्या हुआ है, सिंपल सी बात है, वर्क डन क्या है आपका माइनस का फोर आया। तो यहाँ पर ऑप्शंस में कहीं पर भी माइनस का साइन नहीं है, तो हम अज्यूम करेंगे कि माइनस ही आया, क्योंकि वर्क डन यहाँ पर हमेशा माइनस ही होता है। तो ऑप्शन में हमें क्या गिवन है, फोर गिवन है, तो this will be your correct answer हो जाएगा। तो फोर विल बी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। So move to the next, easy था ना क्वेश्चन, ऐसे ही क्वेश्चन करना है बस सारे के सारे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास थर्ड है, ये बहुत ही ज़्यादा ईजी क्वेश्चन है, इसको आप बहुत आराम से सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, आपको सिर्फ कार्नोट साइकिल पढ़ना है कि कार्नोट साइकिल में सिर्फ ग्राफ पढ़ने हैं, और सबसे ईजी ग्राफ एंट्रोपी का है। एंट्रोपी का ग्राफ आप किसी के साथ बनाओगे, टेम्परेचर के साथ बनाओ एंट्रोपी का ग्राफ आप किसी भी वॉल्यूम के साथ बनाओ, एंट्रोपी वर्सेस आप प्रेशर बनाओ, यानी किसी के साथ भी आप एंट्रोपी का प्लॉट बनाओगे तो हमेशा आपको क्या मिलेगा, एंट्रोपी का प्लॉट हमेशा आपको क्या मिलेगा, एक स्क्वायर बॉक्स में मिलेगा। ठीक है, मैं इसको डिफरेंट कलर से यहाँ पर ले लेती हूँ। देखो जब भी आपको किसी भी पर्टिकुलर एंट्रोपी का ग्राफ दिया जाएगा, जैसे यहाँ पर पूछा है इसने कार्नोट साइकिल को कौन रिप्रेजेंट करता है, ये पूछा है कार्नोट साइकिल, तो आपको कार्नोट के सारे के सारे आपको ग्राफ आने चाहिए। देखो पीवी, पीवी का ग्राफ तो सभी पढ़ते हैं, पीवी का ग्राफ कैसा होता है, देखो ध्यान से, ये कुछ ऐसा आपका ग्राफ होता है पीवी का। ठीक है, मैं पीवी का नहीं बोल रही हूँ, आप याद मत करो पीवी का, क्योंकि पीवी का सबको याद रहता है, उसको याद करने की क्या ज़रूरत है, सबको पता है कि पहला आइसोथर्मल एक्सपेंशन होता है, दूसरा आपका एडियाबैटिक होता है, फिर आइसोथर्मल होता है, फिर आपका एडियाबैटिक होता है। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन में पूछा जाता है वो एंट्रोपी का पूछा जाता है। तो सिर्फ एंट्रोपी का आपको याद होना चाहिए कि एंट्रोपी का कौन सा आएगा। और एंट्रोपी का मैं बता देती हूँ, एंट्रोपी का हमेशा आपको स्क्वायर बॉक्स मिलेगा, ऐसे ऐसे आपको क्या मिलेगा हमेशा स्क्वायर बॉक्स, एंट्रोपी वर्सेस में टेम्परेचर हो या फिर यहाँ पर वॉल्यूम हो आपका, या फिर यहाँ पर प्रेशर हो, यानी वाई एक्सिस पे आपका क्या रहेगा, एंट्रोपी रहेगा। तो हमेशा आपको क्या मिलेगा, एक स्क्वायर बॉक्स मिलेगा हमेशा एंट्रोपी का। बिल्कुल दिमाग में फिट कर लो कि एंट्रोपी का प्लॉट हमेशा आपको स्क्वायर बॉक्स मिलेगा। देखो ये सारे स्क्वायर बॉक्स हैं यहाँ पर आपके, सिर्फ एंट्रोपी का स्क्वायर बॉक्स होता है, ये भी दिमाग में याद रखना, ये नहीं है कि प्रेशर का और किसी को उठा दिया। फर्स्ट ऑप्शन को ध्यान से देखो, फर्स्ट ऑप्शन में आपके पास क्या है, एंट्रोपी वर्सेस में आपका क्या है, टेम्परेचर है, एंट्रोपी वर्सेस टेम्परेचर, तो ये हमारा बिल्कुल करेक्ट है। सेकंड ऑप्शन प्रेशर और वॉल्यूम का हमें को पता ही है, तो इस, इस शेप में होता है, तो प्रेशर और वॉल्यूम का, तो ये आ जाएगा हमारे पास प्लॉट। सेकंड भी गलत है, थर्ड भी गलत है और फोर्थ भी गलत है। ठीक है, आंसर हो गया सोल्व। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन देखो ध्यान से, ये है मैंने बिल्कुल आपको Thermodynamic फंक्शंस करवाए थे। Thermodynamic फंक्शंस को हम कैसे सॉल्व करते हैं, Thermodynamic फंक्शंस भी याद करने की जरूरत नहीं, मैं बिल्कुल सामने से ट्रिक बता रही हूँ, बिल्कुल आसान ट्रिक बता रही हूँ। जो आपको रिलेशन दिया गया है सबसे पहले उस रिलेशन को समझो। रिलेशन क्या दिया है, कर्ल टी अपॉन में curl V at constant volume दिया है। आपको ये तो पता होगा कि वही वॉल्यूम के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल क्या होता है, वॉल्यूम के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल प्रेशर होता है, प्रेशर लिख दो यहाँ पर। टेम्परेचर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल क्या होता है, हमेशा एंट्रोपी होती है, तो एंट्रोपी लिख दो भैया, लिख दिया हमने। कर्ल तो लगाना ही है क्योंकि हम चेंज की बात कर रहे हैं, बन गया ना रिलेशन, बन गया आराम से। और आप बिल्कुल आराम से याद कर सकते हैं, मैं फिर से आपको क्लियर कर देती हूँ आपको करना क्या है। देखो जो भी आपको रिलेशन दिया गया है, मेरी बात ध्यान सुनो, जो भी आपको रिलेशन दिया गया उसको ध्यान से देखो। डिवाइड बाय में क्या है, वॉल्यूम है, volume inversely proportional to pressure, curl तो लगाना ही है क्योंकि हम चेंज की बात कर रहे हैं, ये भी चेंज में है तो चेंज में आएगा हमारा रिलेशन। टेम्परेचर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है हमेशा एंट्रोपी के, तो ये भी कर्ल में लगा दिया, डिवाइड बाय होगा, ये आपका रिलेशन में गया, दैट इज योर आंसर. एक ही ऑप्शन हमारे पास है, curl P upon S, this is your B answer, हो गया आंसर। कितने सेकंड लगाए, टेन सेकंड भी नहीं लगाए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो घबराइए मत, मेरे साथ अगर आप रहेंगे, जुड़े रहेंगे तो आपको बिल्कुल आसान से tricks मिलेंगे। तो ये आपका हो गया आंसर सॉल्व। बाकी इसको मैं सॉल्व करके बता देती हूँ इसको कैसे सॉल्व करना है Thermodynamic इक्वेशन से। Thermodynamic इक्वेशन से ऐसे सॉल्व करना है। देखो जो भी आपको ऊपर दिया गया है, मेरे बात ध्यान सुनो, जो भी आपको ऊपर दिया है उस पर ध्यान रखो, आपको यहाँ पर क्या प्रोवाइड किया गया है। देखो ध्यान से देखो, मैं वैसे भी बता देती हूँ, थ्योरेटिकल तो मैंने बताई दिया कैसे करना है, ठीक है। ऊपर जो आपको चीज़ दी गई है इसके अकॉर्डिंग मैंने बना तो लिया है कि हमारे पास क्या था, कर्ल पी अपॉन में कर्ल एस मेरे पास आ गया था, एट कांस्टेंट टेम्परेचर होता है ये, ठीक है। अब देखो ध्यान से, सबसे ऊपर वाले टर्म लेके चलो, सबसे ऊपर वाले क्या टेम्परेचर, सबसे ऊपर क्या है इसमें प्रेशर हमारे पास। पहले तो उनके डायमेंशंस को चेंज करोगे, इसके डिवाइड में क्या है वॉल्यूम है, इसके डिवाइड में क्या है कर्ल एस है, ठीक है। तो जो इनके डिवाइड बाय डायमेंशंस होते हैं वो एक दूसरे के होते हैं। जैसे टेम्परेचर के डायमेंशन क्या होंगे, एस के होंगे, और प्रेशर के डायमेंशन क्या होंगे, वॉल्यूम के होंगे। ये बात आपको याद रखना है। क्रॉस में क्या बता रही हूँ, मैं बहुत आसान बता रही हूँ। ऊपर वाली चीज़ को लिख लिया मैंने, सबसे पहले टेम्परेचर लिख दिया, प्रेशर लिख लिया। जो इनके डिवाइड वाले वाले टर्म्स होती है एक दूसरे की होती है, मतलब अगर प्रेशर के डिवाइड में एंट्रोपी है तो ये इसकी टर्म है, वॉल्यूम है यहाँ पर तो वॉल्यूम इसकी प्रेशर के टर्म है मल्टीप्लाई में, ठीक है। तो इसको हम क्या लिख देंगे, एस डी टी हो जाएगा, और ये हमारे पास क्या हो जाएगा, पी डेल वी हो जाएगा। अब सिंपल सी बात है, ये इक्वेशन कहाँ पड़ी हुई है तुमने, टी डी एस, क्या लिख दिया मैंने इसको, देखो सबसे ऊपर वाले टर्म्स लिखी थी आपने, टेम्परेचर लिख दिया, इसके ऊपर वाले टर्म क्या लिखी आपने, प्रेशर लिख दिया है। तो इनकी जो डिवाइड वाले टर्म्स होते हैं एक दूसरे की होती हैं, जैसे टेम्परेचर की क्या हो जाएगी, टी डी एस हो जाएगा, और इसकी क्या हो जाएगी, पी डेल वी हो जाएगा। ये मैंने इक्वेशन लिख दी है। अब ये इक्वेशन पहचानो किसकी होती है, टी डी एस माइनस में P del V, this is your completely delta U. ये होता है चेंज इन इंटरनल एनर्जी, यहाँ से मैंने फाइंड आउट कर दिया है। तो यहाँ पर माइनस का साइन होता है तो इसमें हमेशा माइनस का साइन आएगा प्रेशर के आगे, इसलिए ऑप्शन हमारे पास बी होगा। मैंने क्लियर कर दिया आपको, ठीक है। तो ये होती है यूलर्स इक्वेशंस होती हैं जिसके अकॉर्डिंग हम सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, फोर्थ क्वेश्चन हो गया हमारा, फिफ्थ क्वेश्चन पे पहुंचा दिए। बहुत ही ज़्यादा ईजी क्वेश्चन है, इसमें सिर्फ एक ही फॉर्मूला लगना है। देखो बॉइलिंग पॉइंट दे रखा है टॉलविन का वन वन ज़ीरो डिग्री सेल्सियस, ठीक है। कैलकुलेट हीट ऑफ वेपराइजेशन पूछा है इसने, हीट ऑफ वेपराइजेशन पूछा है। हमें तो सिर्फ एक ही फॉर्मूला पता है कि फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, Change in entropy, change in entropy is equal to में क्या होता है, change in enthalpy of vaporization divide by temperature. हमें तो सिर्फ ये इक्वेशन पता है। अब इस इक्वेशन में हमें ना तो यहाँ पर ये पता है कि टेम्परेचर, टेम्परेचर तो दे ही रखा है, चलो वन वन टेन दे रखा है हमें टेम्परेचर, बट हमें ये नहीं पता कि एंट्रोपी कैसे निकालें, क्योंकि हमें निकालना तो सिर्फ डेल्टा एच है ना। इस क्वेश्चन में सिर्फ हमें एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन निकालना है, तो एंट्रोपी कहाँ से लाएंगे। मेरी एक बात याद रखो, आपको अगर नहीं याद है तो मैं याद दिला देती हूँ। We have a relation that is called Trouton's rule. वो मैं आपको यहाँ पर क्लियर करती हूँ कि ट्रॉटन्स रूल क्या कहता है। ट्रॉटन्स रूल ये कहता है हमारा, ट्रॉटन्स रूल बताती हूँ मैं आपको कि ट्रॉटन्स रूल क्या कहता है। ट्रॉटन रूल से ये कहता है, इसको मैं लिख देती हूँ एक बार, ट्रॉटन्स रूल, ठीक है। ट्रॉटन्स रूल कहता है, देखो ट्रॉटन्स रूल क्या कहता है। ट्रॉटन्स रूल ये कहता है कि चेंज इन एंट्रोपी, ठीक है, change in entropy with change in delta H divide by boiling temperature, उसमें आपकी एंट्रोपी होती है हमेशा टेन पॉइंट में फाइव are होती है। टेन पॉइंट में फाइव are, are क्या है यहाँ पे गैस कांस्टेंट है। ऑफकोर्स आपको मिल गया रिलेशन, तो आपका सॉल्व हो गया ना। क्या रिलेशन का पूछा उसने, सिर्फ डेल्टा एच पूछा उसने, एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन उसने पूछी है, तो ये तो आप निकाल सकते हैं ना, क्योंकि डेल्टा एच आपको पता होती है according to Trouton's rule. Trouton's rule के अकॉर्डिंग डेल्टा एस आपकी हमेशा क्या होती है, चेंज इन एंट्रोपी हमेशा क्या होती है, टेन पॉइंट में फाइव are होती है, और गैस कॉन्स्टेंट होता है, टी भी आपको गिवन होती है, आराम से आप निकाल सकते हो इस क्वेश्चन को। चलो मैं आपको फिर से एक्सप्लेन कर देती हूँ इसको कैसे सॉल्व करना है। वैल्यूज़ ही तो पुटअप करनी है अब तो। अब क्या करना है आपको, सारी वैल्यूज़ ही पुटअप करनी है। सारी वैल्यूज़ कौन सी पुटअप करनी है, देखो अभी पुट कर देते हैं हम सारी वैल्यूज़, वैल्यूज़ पुट करते हैं। चलो भाई हम वैल्यू पुटअप करते हैं। डेल्टा एच निकालना है हमें, तो डेल्टा एच is equal to क्या हो जाएगा, डेल्टा एस मल्टीप्लाई में टेम्परेचर, मल्टीप्लाई में क्या हमारा बॉइलिंग टेम्परेचर है, दैट इज़ इक्वल टू में क्या हो जाएगा, टेन पॉइंट में फाइव are हो जाएगा हमारा, मल्टीप्लाई में हमारे पास वन वन ज़ीरो, ये हमारे पास क्या है डिग्री सेल्सियस में, सबसे पहले इसको कन्वर्ट करना होगा हमें, वन वन टेन प्लस में टू सेवेंटी थ्री क्या हो जाएगा हमारा, थ्री एटी थ्री हो जाएगा, ऐड करके देख लेना, ठीक है। तो ये हमारे पास हो जाएगा केल्विन में। जब हमें कोई भी डिग्री सेल्सियस में गिवन होती है, कोई भी टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस में गिवन होता है, तो उसमें हम क्या करते हैं टू सेवेंटी थ्री ऐड कर देते हैं, so that it becomes the Kelvin temperature. Kelvin temperature बनाने के लिए हम डिग्री सेल्सियस में क्या करते हैं, टू सेवेंटी थ्री को ऐड कर देते हैं, तो जो हमारे पास टेम्परेचर आएगा उसको हम यहाँ पर यूज़ करेंगे, तो हमारे पास क्या आएगा, ten point five multiply R की वैल्यू क्या होती है, eight point three one four multiply में थ्री एटी थ्री केल्विन, ठीक है, ये थ्री एटी थ्री केल्विन हो जाएगा। तो इन, इन तीन चीज़ों का जब आप सॉल्व करेंगे तो आपके पास आएगा thirty three point five, option will be third हो जाएगा answer. So please comment me would you like this video and thank you so much for.